भाजपा हटाओ, देश बचाओ, इस रैली का आयोजन राजधानी patna में हो रहा है और उस आयोजन को लेकर के जो तैयारियाँ हैं वो पूरी हो गई है और ये लेफ्ट की पार्टी भाकपा माले की तरफ से आयोजित है। इसमें यह हुंकार भरा जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी को देश से हटाना है, तब जाकर के देश बचेगा। भाजपा हटाओ, देश बचाओ रैली का आयोजन कई राज्यों में हो चुका है, लेकिन महागठबंधन सरकार बनने के बाद पहली बार राजधानी patna में हो रहा है और लेफ्ट की इस रैली में मुख्यमंत्री nitish kumar, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव भी गरजेंगे। भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ लगातार इन नेताओं ने एक मुहिम छेड़ रखी है और 2024 में मोदी को हराने के लिए जो रणनीति बनाई उसमें उन्हें सफलता मिलती नजर आ रही है। कई तरह की रैलियाँ महागठबंधन के नेताओं ने, इंडिया के नेताओं ने कर रखा है और उससे बड़ी कामयाबी की जो उम्मीदें हैं वो लेकर के नेता अपने कार्यकर्ताओं और अपने समाज के लोगों के पास जा रहे हैं। यानी भाकपा माले की जो रैली है उसमें उसका जो स्लोगन है, जो लाइन है कि भाजपा भगाओ देश बचाओ। अगर देश को बचाना है तो भाजपा को हराना है, भाजपा को भगाना है, इसलिए कि भाजपा की वजह से ही देश में बेरोजगारी है, देश में महँगाई है और देश में संवैधानिक जो संस्थाएँ हैं उसका दुरुपयोग हो रहा है। इसको लेकर के मुख्यमंत्री nitish kumar ने कई बार कई तरह के सवाल उठाए हैं और कहा कि जो चौदह में आए थे वो चौबीस में नहीं आएँगे। उसके अलावा लालू प्रसाद यादव ने साफ तौर पर खुले मंचों से कहा था कि मोदी और अमित शाह को हार का डर लग रहा है, इसलिए वो सीबीआई और ईडी का इस्तेमाल कर रहे हैं। शरद पवार ने भी कहा था, अरविंद केजरीवाल ने भी कहा था, संजय राउत ने भी कहा था और जो भी विपक्ष की पार्टियाँ हैं सबने खुलकर के कहा था। लेकिन राजधानी patna में एक रैली हो रही है, भाकपा माले मौजूदा समय में महागठबंधन सरकार में शामिल है और महागठबंधन सरकार के मुखिया, सबसे बड़े मुखिया जो माने जाते हैं वो nitish kumar है और लालू प्रसाद यादव है। इन दोनों नेताओं को भी दावत दी गई, ये दोनों भी स्टेज पर मौजूद होंगे और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ खूब गरजेंगे, इसलिए कि मौजूदा समय में Bihar में ही इन नेताओं ने जो एक आंदोलन की शुरुआत की भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, उसको लेकर के पहली मीटिंग राजधानी में आयोजित हुई, मुख्यमंत्री nitish kumar के नेतृत्व में हुआ और लालू प्रसाद यादव ने यहां पर भी हुंकार भरी थी। उसके बाद बेंगलोर में मीटिंग हुई, उसके बाद, अ, मुंबई में मीटिंग हुई और अब जो मीटिंग होने वाली है वो जो पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं उसके बाद संभावित है। लेकिन उससे पहले राजधानी patna में लेफ्ट की तरफ से एक प्रोग्राम है, उस प्रोग्राम में लालू प्रसाद यादव, मुख्यमंत्री nitish kumar और महागठबंधन के कई घटक दल इसमें शामिल हो सकते हैं, उनके नेता शामिल हो सकते हैं और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ आंदोलन की जो शुरुआत है उसमें एक तरह से ये मजबूती देने के लिए ये रैली आयोजित की जा रही है। और माले के जो नेता हैं वो पूरी तरह से तैयारी कर चुके हैं। उनका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी को हरा करके ही देश को बचाना संभव है और इस संभावना में तलाश करने के लिए लालू यादव को भी बुलाया जा रहा है। इस संभावनाओं को मजबूत बनाने के लिए nitish kumar को भी दावत दी गई है और ये सब लोग लेफ्ट के नेताओं के साथ एक स्टेज पर बैठेंगे। प्रधानमंत्री मोदी और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ इन लोगों ने जो मिशन शुरू किया उस मिशन के तहत एक छोटा प्रोग्राम राजधानी patna में हो रहा है और इस प्रोग्राम में सारे नेताओं को बुलाया गया है, गठबंधन के नेता शामिल होंगे और लालू प्रसाद यादव और nitish kumar खासतौर से भारतीय जनता पार्टी को पिछले कई महीनों से घेरते नजर आ रहे हैं।